Hello friends, you all are welcome at VECTOR EDUCATORS. मैं आपकी इंग्लिश एजुकेटर स्वाति राठौर स्वागत करती हूँ आप सभी का, आप सभी के अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म VECTOR EDUCATORS पर। और इस वीडियो में हम लोग आज सिनोनिम का Part-9 करेंगे। इससे पहले के सारे वीडियोस हमारे चैनल पे अवेलेबल हैं। आई होप आप सभी ने वो वीडियोस देख लिए होंगे और अगर उनमें से कोई वीडियो बाकी है तो आप उसको जाके हमारी प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। तो now without wasting much time आज का ये वीडियो आगे कंटिन्यू करते हैं और चलते हैं पहले वर्ड की तरफ। पहला वर्ड है हमारा फोर्टिफाई। फोर्टिफाई का मतलब होता है to make a place stronger and ready for an attack, मतलब किलाबंदी करना या फिर किसी जगह को हमले का सामना करने के लिए मजबूत या फिर तैयार करना। अब हम ऑप्शंस देख लेते हैं कि इन ऑप्शंस में से इसका सही सिनोनिम क्या होगा। ऑप्शन ए और ऑप्शन बी मतलब क्रिएट और जनरेट, इन दोनों का मीनिंग सेम होता है। टू प्रोड्यूस मतलब कुछ नया उत्पन्न करना या किसी नई चीज़ की रचना करना। ऑप्शन सी देखिए प्रोहिबिट। प्रोहिबिट का मतलब है टू फॉरबिड, प्रतिबंध लगाना या रोक लगाना किसी चीज़ पे। Option D is strengthen. Strengthen का मतलब हो जाएगा टू मेक स्ट्रॉन्गर, किसी चीज़ को और मजबूत बनाना। तो यहाँ पे फोर्टिफाई जिसका मतलब होगा किलाबंदी करना या फिर जगह को हमले का सामना करने के लिए और मजबूत या तैयार करना, यहाँ पे इसका सही सिनोनिम होगा ऑप्शन डी स्ट्रेंथन, मतलब पहले से स्ट्रॉन्ग बनाना, मजबूत बनाना। आई होप आपको ये सारे वर्ड्स क्लियर हैं और यहाँ पे फोर्टिफाई का सिनोनिम भी क्लियर है, ऑप्शन डी होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला वर्ड देखते हैं। अगला वर्ड है इंट्रेपिड। इंट्रेपिड का मतलब होता है फियरलेस या फिर अनअफ्रेड, निर्भय, निर्भीक। अब हम ऑप्शंस देख लेते हैं। ऑप्शन ए है हेजिटेंट। हेजिटेंट मतलब टेंटेटिव या फिर अनश्योर, ऐसा व्यक्ति जो संकोची हो, जो झिझकता हो, उसे बोलते हैं hesitant. Option B is fearless. Fearless मतलब बोल्ड एंड ब्रेव, जो बेखौफ हो, जो निर्भीक हो, जिसे भय ना हो किसी का, वो होगा fearless. Option C is extrovert. Extrovert मतलब सोशलाइजर एंड आउटगोइंग पर्सन, एक उत्साही व्यक्ति जिसे अकेले रहने के बजाय अपने साथियों के साथ रहना अधिक पसंद हो, उसे बोलेंगे एक्सट्रोवर्ट। ऑप्शन डी देखिए फैमिलियरिटी। फैमिलियरिटी मतलब अच्छी जानकारी होना किसी विषय के बारे में, ये हो जाएगा फैमिलियरिटी। तो यहाँ पे जो हमारा वर्ड है intrepid, which means a fearless और अनअफ्रेड पर्सन, इसका सही सिनोनिम होगा ऑप्शन बी फियरलेस। होप आपको सारे वर्ड्स क्लियर हैं। तो आगे बढ़ते हैं अगले वर्ड की तरफ और अगला वर्ड है पर्सपिक्यूअस। पर्सपिक्यूअस का मतलब होता है ऐसी चीज़ जो कि क्रिस्टल क्लियर हो, जो कि क्लियरली एक्सप्रेस्ड हो और इजीली अंडरस्टूड हो।
स्पष्ट हो एकदम, उसे ही बोलेंगे पर्सपिक्यूअस। अब हम ऑप्शंस देखते हैं। ऑप्शन ए है रेलेवेंट। रेलेवेंट मतलब अप्रोप्रिएट या फिर एप्लीकेबल हो एक करंट टाइम पीरियड या फिर सर्कमस्टांसेस पे, ये होगा relevant. Option B is precise. Precise मतलब एक्यूरेट हो या फिर केयरफुल अबाउट डिटेल्स, इसे ही बोलते हैं precise. Option C is brief. Brief मतलब शॉर्ट और क्विक, मतलब कंसाइज हो, थोड़ा छोटा सा फॉर्म हो जो संक्षिप्त में, इसे ब्रीफ बोलेंगे। Option D is clear. Clear मतलब अंडरस्टैंडेबल, जिसको सुनने या समझने में ज़्यादा कठिनाई ना हो, जो सुनने और समझने में स्पष्ट हो, साफ हो, उसे बोलेंगे क्लियर। तो यहाँ पे जो वर्ड है पर्सपिक्यूअस, इसका सही सिनोनिम होगा, यहाँ पे इसका सही सिनोनिम होगा ऑप्शन डी क्लियर। होप आपको सारे वर्ड्स क्लियर हैं। तो आगे बढ़ते हैं और चलते हैं अगले वर्ड की तरफ। अगला वर्ड है हमारा बेनेवलेंट। बेनेवलेंट मतलब काइंड या फिर हेल्पफुल टू अदर्स, ऐसा व्यक्ति जो कि दयालु हो, परोपकारी हो, जो हमेशा दूसरों की मदद के लिए तत्पर रहता हो, इसे बोलते हैं बेनेवलेंट। अब हम ऑप्शंस देखते हैं। ऑप्शन ए देखिए बेनिफिशियल। बेनिफिशियल मतलब फायदेमंद। Option B is kind. Kind मतलब उदार या फिर दयालु। ऑप्शन सी इज हेल्पफुल मतलब वही जो हमेशा दूसरों की मदद के लिए तत्पर रहता है, परोपकारी हो, जो दयालु हो। Option D is supportive. Supportive मतलब जो समर्थन करे, साथ दे, उसे बोलते हैं सपोर्टिव। अब यहाँ पे आप एक चीज़ देख रहे होंगे कि यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन होगा कि सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन बी सही है या ऑप्शन सी सही है, क्योंकि दोनों के मीनिंग लगभग हमको सेम दिख रहे हैं। तो जब भी ऐसी कोई सिचुएशन आ जाए जहाँ पे हमको एक से ज़्यादा ऑप्शन सही दिखे, उस टाइम पे हम उस ऑप्शन को टिक करेंगे जो कि पहले दिया गया हो। अब यहाँ पे काइंड और हेल्पफुल ये दोनों ही इसके सिनोनिम हो सकते हैं, लेकिन काइंड पहले दिया है इसलिए इसका आंसर काइंड ही होगा। तो होप आपको ये चीज़ क्लियर हो गई होगी कि जब भी ऐसी कोई सिचुएशन आए जब हमें एक से ज़्यादा ऑप्शन सही लगे तो हमें क्या करना चाहिए। आगे बढ़ते हैं। अगला वर्ड है एनिग्मेटिक। एनिग्मेटिक का मतलब होता है मिस्टीरियस, रहस्यमय, राज, उसे बोलते हैं एनिग्मेटिक। अब ऑप्शंस की तरफ चलते हैं। ऑप्शन ए है मैग्नेटिक। मैग्नेटिक मतलब कि कुछ ऐसा हो जिसके पास एबिलिटी हो मेटल ऑब्जेक्ट्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने की, मतलब जो धातु होती है, धातु से बनी चीज़ों को अपनी ओर आकर्षित करने की जिसके पास सक्षमता हो उसे ही बोलेंगे मैग्नेटिक, मतलब चुंबकीय। Option B is automatic. Automatic मतलब कि ऐसी चीज़ जो कि ह्यूमन कंट्रोल के बिना ही हो जाए, स्वयं चालित, इसे ऑटोमेटिक कहेंगे। Option C is speeding. Speeding मतलब कि लीगल स्पीड लिमिट से ज़्यादा अगर स्पीड में व्हीकल को चलाएं उसे बोलते हैं speeding. And option D is puzzling. Puzzling का मतलब वही एनिग्मेटिक, रहस्यमय, मिस्टीरियस। तो यहाँ पे इसका सही सिनोनिम होगा Option D puzzling. Enigmatic मतलब पजलिंग, मिस्टीरियस। होप आपको सारे वर्ड्स क्लियर हैं। तो फ्रेंड्स, आज मैंने आपके साथ कुछ वर्ड्स डिस्कस किए, उनके सिनोनिम बताए कि क्या सिनोनिम होंगे और जो दूसरे भी वर्ड्स हैं ऑप्शन में उन सभी के मीनिंग बताने की कोशिश की है। आई होप आप सभी को ये सारे ही वर्ड्स क्लियर होंगे और अगर स्टिल डाउट है तो आप वीडियो को एक बार रिपीट करके भी देख सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने मैक्सिमम फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स के साथ। और अगर अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको जल्दी से जल्दी आगे मिल जाया करेगी। तो फिर मिलेंगे कल एक नए एपिसोड के साथ, तब तक के लिए stay tuned with us. Thank you so much, wish you all the best.